Uttar Pradesh के बहराइच में दुर्गा विसर्जन के पावन जलूस पर जिहादियों के द्वारा जिस प्रकार से हमला किया गया और जलूस में शामिल एक व्यक्ति को पकड़कर मस्जिद में खींचा गया और उसको यातना दे देकर मार दिया गया और बाद में गोली भी मार दी, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। हिंदू समाज के लिए चुनौती है और मुस्लिम समाज के लिए आत्मनिरीक्षण करने का अवसर है। केवल वहीं पर क्यों, पूरे देश के अंदर यही ट्रेंड देखने को मिल रहा है। कभी दुर्गा विसर्जन के जलूसों पर हमला कर रहे हो, कभी गणेश विसर्जन के जलूसों पर हमला कर रहे हो, कहीं गरबा के पंडालों पर हमला हो रहा है, कहीं पर दुर्गा पूजा के पंडालों के ऊपर भी हमला करके प्रतिमा को अपमानित करने का प्रयास कर रहे हो। कब तक करोगे? क्या हमारा हर त्योहार ऐसे ही तनाव से गुजरेगा? हमारे त्योहार पर भी हमले और अपने त्योहार पर भी हमले हिंदू समाज स्वीकार नहीं करेगा। यह आपके लिए एक आत्मनिरीक्षण का अवसर है। और मुस्लिम समाज के नेता आज भी सड़ उतर कर इस महापाप को ढकने की, इसको कवर फायर देने की कोशिश कर रहे हैं। विचार कीजिए, यदि पूरे देश के अंदर हिंदू समाज भी इसी ढंग से सोचने लगा कि हमारे मंदिरों के आगे, हिंदू बहुल क्षेत्रों के आगे आप लोग कोई कार्यक्रम नहीं कर सकेंगे, तो उसका क्या परिणाम होगा। इसलिए आप सब लोगों को आत्मविश्लेषण करके अपने जवानों पर नियंत्रण करना चाहिए, अपनी मानसिकता बदलनी चाहिए। किस प्रकार से सह अस्तित्व हो सकता है, एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान हो सकता है, इस पर विचार करना चाहिए। वरना हिंदू समाज भी इसी सिक्के में जवाब देने लगा तो उसका क्या परिणाम होगा, जिम्मेदारी आपकी होगी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।